कहते हैं, लेकिन वो मानते नहीं है लोग।
हाँ जी, क्या कहते हैं, क्या चीज़ नहीं मानते?
यही यही जो कि।
मैं इसको ना ग्राउंड रिपोर्टिंग नहीं बोलूंगा दोस्त, क्योंकि एक्चुअल में क्या है ना कि बहुत प्लान नहीं था ये। मैं ट्रैवल कर रहा था पब्लिक ट्रांसपोर्ट से, लोग बैठ करके आपस में बातचीत कर रहे थे। जब तक कैमरा ऑन नहीं हुआ तब तक बड़े बेखौफ तरीके से बात कर रहे थे। जैसे मैंने बोला कि आप लोगों की परमिशन मैं लेता हूँ, मैं कैमरा ऑन करना चाहता हूँ, मैंने अपना परिचय दिया। जैसे ही मैंने कैमरा ऑन किया सब ऐसे चुप हो गए जैसे कि सी बी आई, ई डी और विजिलेंस वाले इनके घर पे धावा बोल देंगे जाकर के। चलो मान सकता हूँ कि कोई बात नहीं कि आ, थोड़ी हेजिटेशन होती है कैमरे के सामने बोलने में, वो मैं मानता हूँ ऐसा हुआ होगा। लेकिन एक समस्या वहाँ पर मुझे तीन चार चीज़ें लगी। आ, अभी क्या है ना, मैंने फ़ोन से रिकॉर्ड किया तो जो इंटरनल जो उसका माइक है उससे जो ऑडियो आपको मिलेगा वो आप थोड़ा सा कॉम्पनसेट कर रहे हैं, क्योंकि ग्राउंड रिपोर्टिंग मैंने आज तक की नहीं, बहुत संसाधन लगते हैं। बाकी आप लोग जब मेंबरशिप लेते हैं तो कुछ आएगा तो देखेंगे क्या कर सकते हैं। लेकिन जो बात वो कोरोना वाली कर रहे थे, फिर अरविंद केजरीवाल की जो बात कर रहे थे, तो मैं इसको कंप्लीट कर देता हूँ कुछ दो मिनट के अंदर, फिर मैं आपके बढ़ूंगा। देखो, कोरोना को लेकर अभी भी लोगों के अंदर संशय है कि कोरोना कोरोना कोई बीमारी नहीं है, सिर्फ एक नाम रख दिया है, मतलब बुखार टाइप का एक, एक ऐसा कोई बुखार है, बस उसका एक नाम रख दिया गया है। अच्छा, इसके पीछे की वजह क्या है कि बस एक बुखार कह रहे हैं लोग, और पता क्या वजह है? क्योंकि वो कहते हैं कि देखो, एक तरफ उत्तर प्रदेश में अगर आप देखोगे तो वहां पर तो रैली लंबी लंबी हो रही है, और वहीं महाराष्ट्र में चले जाओगे और कुछ राज्यों में चले जाओगे तो वहां कहते हैं कि आपको कर्फ्यू लगा दिया कि पांच लोगों से ज्यादा इकट्ठे हो नहीं सकते हैं, धारा एक सौ चौवालीस वहां लागू हो गई है, मुंबई का केस वहां पर है। तो एक तरफ तो आप कहते हैं कि भैया कोरोना फैल रहा है, भैया आपकी जान जा सकती है, दूसरी तरफ आप रैलियां करवा रहे हो, तो ये सिर्फ राजनीति के लिए ही सब इस्तेमाल किया जा रहा है, पब्लिक को बेवकूफ बनाया जा रहा है। तो इस तरह का जब ये सारी चीज पब्लिक देखती है, दो तरफ देखती है, तो वो इतना ही समझ पाती है कि भैया ये बहुत बड़ा खेल सिर्फ क्या कहते हैं राजनीतिक तौर पर, हथियार के तौर पर एक कोरोना का इस्तेमाल किया जा रहा है। और दूसरे तरफ अरविंद केजरीवाल के काम की बात चल रही थी, वो सारी बात मैंने उसके अंदर की है। अब मैं अरविंद केजरीवाल की स्ट्रेटेजी में आपको बता दूं, आपने एक बार नोटिस किया होगा कि वो अपने आप को देशभक्त और नेशनलिज्म का मास्टर आ, कैसे है अपने आप को घोषित करने की कोशिश करते हैं। आपने एक बात तो नोटिस किया होगा, जब भी बीजेपी की तरफ से तिरंगा की रैली निकलती है तो अरविंद केजरीवाल क्या करते हैं कि सौ सौ फुट ऊंचे खंबे लगा दी, उस पर फिर तिरंगे लगवा दिए, और वहीं तीन तरह की झालरें लगवा दी, कलर लगा, मतलब ऑरेंज हो गया, फिर आपका व्हाइट हो गया, फिर ग्रीन हो गया, इस तीन तरह की झालर लगा दी। वहीं एक कदम आगे अरविंद केजरीवाल क्या करते हैं कि हम तो भैया पाठ्यक्रम में, करिकुलम में हम देशभक्ति को भी लेकर के आएंगे, वो हम उसको लगा देंगे। और वहीं अरविंद केजरीवाल अपना जो देशभक्ति का जो एजेंडा है उसको आगे कैसे बढ़ाते हैं। अब तिरासी जो मूवी है उसको टैक्स फ्री कर दिया। अच्छा, kapil dev जो कि कप्तान थे उस वक्त, वो हरियाणा के रहने वाले हैं। नाइनटीन एटी थ्री के स्क्वाड में अगर आप देखेंगे तो पंजाब, महाराष्ट्र और साउथ यानी कि दक्षिण भारत का भी आ, कई सारे प्लेयर उसमें थे। तो अरविंद केजरीवाल ने क्या कोशिश की है, टैक्स फ्री करने वाला वो एक ही यूटी बन चुका है, और अभी तक ना ही पंजाब ने, ना ही महाराष्ट्र ने और ना ही साउथ में किसी ने भी इस मूवी को टैक्स फ्री नहीं किया है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल को पता है कि इस मूवी के अंदर मतलब एक तो देशभक्ति वाली मूवी है, झंडे आपको लहराते फहराते दिखाई देंगे, और वहीं पंजाब में चुनाव भी है, डेफिनेटली फायदा वहां पर होगा। टैक्स फ्री अरविंद केजरीवाल ने किया है, अगर चन्नी भी इसको कॉपी कर लेंगे तो ये जो वीडियो मैंने बनाया है कि अरविंद केजरीवाल कहते हैं, चन्नी साहब वो कर देते हैं, पिच इनकी है, बैटिंग ये कर रहे हैं, यहां से वॉक करते हैं, वो नाचना शुरू कर देते हैं। ये वोटर के मन में क्या इंपैक्ट देता है, ये सारी बातें मैंने इस वीडियो के अंदर दे रखी है, जो आपको फर्स्ट कमेंट मिल जाएगी, वहां जाके आप देख सकते हैं। फिलहाल आप इंजॉय कीजिए उस वीडियो को जो मैंने आ, बस में रिकॉर्ड की थी, और जो रिकॉर्ड मैंने की है वो इंटरनल, जो मेरा फोन का इंटरनल जो माइक है उससे है। फिलहाल जो भी कॉम्प्रोमाइज थोड़ा बहुत कर लीजिए, ईयरफोन लगा लीजिए अगर है आपके आसपास, सुन लीजिए क्या चीज वो कहना चाहते हैं।
कहते हैं, लेकिन वो मानते नहीं है लोग।
हाँ जी, क्या कहते हैं, क्या चीज नहीं मानते?
यही यही जो कि जो कोरोना है, यहाँ आप कहाँ है कोरोना, ये बताइए आप।
हाँ अच्छा अच्छा, आप लोग जो बात कर रहे हैं, आप लोग बात करो, आप कैमरा मत देखो आप लोग। बड़ा अच्छा लगा मुझे आप लोग चलो बात कम से कम करते हो इस विषय के ऊपर। कोरोना है नहीं है वो तो मैं अपने व्यक्तिगत अनुभव बताऊंगा आप लोगों को। तो जो आप कह रहे थे ना कि यूपी में आ, क्या कहते हैं कि चुनाव आने वाले हैं, तो ये सब ड्रामा रचा जा रहा है, ये पश्चिम बंगाल के चुनाव के वक्त भी किया गया था, है ना,
ये एक दहशत फैलाई जा रही है पब्लिक के, हाँ, कोरोना के नाम पर।
कोरोना के नाम पे, है ना? अच्छा
जैसे अब जो मान लो वो रैली वगैरह होती है, हाँ, रैली में कोरोना नहीं होता है उससे, है नहीं, उसके बाद में कोरोना आ जाता है।
हाँ, रैली वगैरह जो होती है, हाँ नहीं होता है। अच्छा, ये एक सवाल आया है। हाँ जी अंकल जी, सुनते जाना क्या कह रहे हैं। हाँ जी,
तो ये सब जैसे जैसे इलेक्शन करीब आता जाएगा, दहशत बढ़ती जाएगी, कोरोना और बढ़ता जाएगा, है नहीं।
हाँ, अच्छा, हाँ हाँ,
स्कूल कॉलेज स्कूल कॉलेज सब बंद करवा दिए जाएंगे
देखो जी, अब तो नहीं है कोरोना,
अच्छा अच्छा,
बाकी कंट्रियों में उसमें जहाँ पे बाहर की कंट्रियों में था
रैलियों के लिए कोरोना नहीं है।
हाँ, मरे भी हैं, हाँ जी हाँ जी,
वहाँ लोग मरे भी हैं जी। यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे इतना जो है ना इलाज नहीं हुआ लोगों का, इस वजह से ज्यादा परेशानी हुई है।
अच्छा अच्छा अच्छा। मुझे आप एक बात बताइए, आप लोग जो जो कह रहे हैं कि कोरोना कोई चीज नहीं, सिर्फ एक नाम रख दिया गया बीमारी का, जैसे एक बुखार होता है तो बुखार को बुखार कह देते हैं, सर्दी जुकाम को खांसी जुकाम कर देते हैं, तो कोरोना कोई बीमारी ना होकर के सिर्फ एक नाम है। लेकिन व्यक्तिगत तौर पे मैं भी एक भुक्तभोगी हूँ, क्योंकि मुझे भी कोरोना हुआ था, अभी नहीं हुआ था। मतलब सुनने बड़ा अजीब सा लगता है कि व्यक्ति बुखार जुकाम में मर जा रहा है, है ना, सुनने बड़ा अजीब सा लगता है। जुकाम बुखार खांसी हमेशा पहले होते थे, लोग जिंदा रहते तो थे पहले, हमें भी ऐसे ही लगता था जब तक हमें कुछ नहीं हुआ। अच्छा, बुखार और सर्दी जुकाम मुझे पहले ही हुए थे और होते भी आए थे, लेकिन इस बार जो मेरा सर्दी जुकाम बुखार हुआ था ना, उस बार मेरी स्मेल चली गई थी। देखो, बुखार में गंध तो नहीं, वो, वो स्वाद नहीं आता है, लेकिन गंध तो कभी जाती नहीं थी।
नहीं ये नहीं।
पैंतालीस दिन तक मैं उठ ही नहीं पा रहा था। अमूमन जो बुखार होते थे वो पंद्रह दिन के अंदर आप उठ के तैयार हो जाते थे, लेकिन इस बार पैंतालीस दिन लग रहे थे हमें।
अच्छा,
मेरा व्यक्तिगत अनुभव है।
तो डर भी बहुत बड़ी बीमारी होती है अपने आप में।
नहीं, वो समझाओ कैसे?
कै उसका मतलब ऐसे है, जैसे अगर किसी इंसान के अंदर कोई बीमारी नहीं है, मान लो नॉर्मल इंसान है, अगर उसके अंदर एक डर बैठ बैठा दिया जाए, ये कह दिया जाए तुम्हारे अंदर ये बीमारी है, है नहीं, तो उसके अंदर एक वहम पैदा क्रिएट हो जाएगा।
संभव कैसे? हाँ बिल्कुल, हाँ तो व्यक्ति सोच सोच के बीमार पड़ेगा। हाँ अच्छा अच्छा,
सोच सोच के अंदर उसकी सोच वैसी क्रिएट हो जाएगी पूरी बॉडी में, है नहीं, तो धीरे धीरे वो बीमारी के लक्षण आने लगेंगे, तो वो बीमार हो जाएगा।
हाँ अच्छा अच्छा, बीमार हो जाए मतलब।
तो ये है, डॉक्टर कहते हैं ना, अगर कोई किसी मरीज को कोई बीमारी रियल में होती है तब भी डॉक्टर उसे बताना नहीं चाहते, उसके रिलेटिव को बताते हैं, क्योंकि अगर उसे ज़्यादा बता दिया तो हार्ट अटैक भी हो सकता है और ज़्यादा बीमार पड़ सकता है।
हाँ हाँ अच्छा अच्छा, साइकोलॉजिकल है मतलब अगर व्यक्ति ज्यादा सोचेगा तो वो दिक्कत होगी।
हाँ, साइकोलॉजिकल माइंड पे इफेक्ट पड़, हाँ हाँ, माइंड पे इफेक्ट पड़ता है।
अच्छा, कुल मिला के आपकी बात होगी। आपने एक बात कहा था भाई ने कि चुनाव आने वाले हैं, अब देखना कोरोना नहीं दिखाई देगा आपको कहीं पर भी।
हाँ हाँ हाँ।
और और सब बात कर रहे थे ना आप, ये पश्चिम बंगाल में जो चुनाव हुए थे तब भी ऐसी हाल हुआ था, है ना, है ना।
जी जी हाँ। हाँ भाई। जब भी ऐसा ही हुआ।
यहाँ लोग मर रहे थे लेकिन वहां रैलियां हो रही थी, है ना। ये बात देखने के बाद दिमाग में एक चीज आती होगी ना आपके, सरकार की तरफ से जो रैलियां होती हैं वो आपके मन में वहम उत्पन्न कर रही है, है ना, ये बात।
हाँ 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 हाँ।
अच्छा, आप लोग सब बदायूं जा रहे हो क्योंकि बस उसी की है, तो थोड़ा सा मेरा जो मामला होता है ना वो चुनाव पे ज्यादा रहता है, है ना।
जी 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 हाँ।
तो क्या माहौल है आपके क्षेत्र में बदायूं में? दो हज़ार बाईस में चुनाव है ना, माहौल क्या है?
माहौल, हाँ, अब माहौल वो इलेक्शन का माहौल धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है।
नहीं नहीं, मतलब कौन चल रहा है वहां पे अपना क्षेत्र में, किसका बोला वाला है?
अभी तो कुछ कह नहीं सकते, अब धीरे धीरे सब माहौल अपने आप निकल कर आएगा,
हाँ
धीरे धीरे और बढ़कर निकल कर आएगा कौन जीत रहा है। वैसे तो समाजवादी का माहौल ज्यादा है।
समाजवादी का।
जी हाँ।
अच्छा, पहले हटाया को तो समाजवादी वाली को, फिर दोबारा लेके क्यों आ रहे हो?
वो अब पब्लिक क्या है, बदलाव चाहती है।
बदलाव।
हाँ, बदलाव में ये देखती है कौन एक को चांस हर किसी को देना चाहती है।
हाँ
अब पहले चांस किसी दिया, अब पब्लिक तो, हाँ हाँ।
वो अच्छा, वो काम नहीं कर पाया तो बदल दो। भैया आप क्या बता रहे थे, क्या माहौल है? नहीं बता पाओगे? अरे डर क्यों रहे हो यार?
अरे डरने वाली नहीं है।
हम तो डंके की चोट पे <laughs> बोलते हैं भाई।
डरना इसमें क्या है, डरना तो जो बोलोगे वही बोलोगे, उससे क्या फर्क पड़ता है।
नहीं तो अपनी बात भी तो कहनी चाहिए ना भाई, तो ये नहीं बता रहे कि कौन जीतने वाला है, या चार लोग घेर लेंगे पकड़ के, ऐसा तो नहीं है।
देखो जी, आदमी के ये नहीं बता सकता दिल में कौन से कहता किसको डालता किसको, वो तो उसकी मर्जी है।
नहीं माहौल क्या है, वो सही बात है, माहौल क्या है?
माहौल तो ये है कि फिफ्टी परसेंट आदमी परेशान है।
अच्छा अच्छा, मतलब बदलाव चाह रही पब्लिक वाकई है।
हाँ, पब्लिक चाहती है कि थोड़ा बदल जाए आपके, फिर परेशानियां जो आने जाने की जो लग रही हैं ये ख़त्म हो जाए,
हाँ अच्छा,
और ये जो और बीमारियाँ आ रही हैं ये भी ख़त्म हो जाए।
नहीं तो मैं एक सवाल पूछूं सिंपल सा, ये जो गुस्सा है वो केंद्र का है कि राज्य सरकार का है?
जी जी। देखो जी, ये तो राज्य सरकारों का ही होता है, ये तो
है ना, कई बार क्या होता है, कई हमने उसमें देखे हैं चुनाव जहां पर केंद्र सरकार का गुस्सा राज्य सरकार पर उतारा गया।
केंद्र का क्या है भाई, हमने वहां पे सबने तो चुन के भेजा उन्हें, फिर
हाँ
अच्छा, तो समाजवादी पार्टी का आप बता रहे हो कि वहां पे
और क्या, नहीं पार्टी तो कोई सी भी हो, बीजेपी भी सही है, ये भी सही है, सब सही है, लेकिन ये है कि पब्लिक पर को परेशानी नहीं होनी चाहिए कहीं पे भी, कहीं पे भी किसी बात की परेशानी नहीं होनी चाहिए।
मतलब बदलाव। हाँ हाँ हम्म अच्छा अच्छा,
पार्टी कोई बुरी नहीं है, आदमी कोई भी बुरा नहीं है।
पार्टी कोई सब। हाँ
आदमी वही बुरा जो गलत काम करेगा वही बुरा, गलत आदमी बुरा ही होता है।
अच्छा
अरे भाई साहब, ये बीजेपी तो कहती कुछ है और करती कुछ है।
अब
अच्छा, बीजेपी कहती कुछ है
अरे क्या
जुमले ज्यादा देती,
जुमले
किसानों का कर्ज माफ करेंगे, कर्ज माफ करेंगे, आज तक एक
जुमले बात करता है
वैसे ज्यादातर फिफ्टी परसेंट ही है साहब आपके यूपी में।
रुपया कहीं माफ नहीं किया।
बीजेपी का?
हाँ
अच्छा, पचास परसेंट भी है।
है है अभी है है ये मत कहो कि नहीं है, है
अच्छा अच्छा अच्छा।
है।
ये लोग तो कहते कुछ है और करते कुछ है, समझे।
और जुमले मतलब कैसे बता रहे हो आप?
किसान का कर्ज भी माफ करेंगे और किसान को मतलब
हाँ, किसानों को सम्मान निधि योजना दे तो रहे हैं दो दो हजार रुपए।
किसानों का तो मसला खत्म हो गया।
किसानों का तो सब कुछ
नहीं, जो दो दो हजार रुपए दे रहे हैं वो क्या दे रहे हैं फिर वो?
कुछ कुछ ना दे रहे।
अरे हजार रुपए से क्या होता है दुनिया में, हजार से थोड़े होता है, हजार दो हजार से क्या होता है।
सौ में दो के पैसे माफ कर दिए और और अट्ठानवे परसेंट आदमी वैसा ही छोड़ दिया इन्होंने।
ये तो एक घंटे के लिए या एक दिन के लिए खुशी मना लेगा एक
अच्छा,
वो तो
हजार से।
और अच्छा भी कानून उन्होंने वापस ले लिया, सब खुश हुए नहीं हुए आप लोग?
अरे ये कुछ नहीं करेंगे, ये सरकार कुछ नहीं करेगी, ये सरकार क्या करेगी।
नहीं नहीं, कानून जो आए तो विरोध तो हुआ था ना इसका, कानून का।
हजार दो हजार से क्या होता है, एक दिन दो दिन खुशियां मन जाती।
अच्छा,
वो किसानों दो दो हजार जो दिए वो कुछ नहीं है, एक तरीके से लालच का दाना फेंक दिया उनके उनके तरफ।
ये दाना फेंकते हैं,
लालच का दाना, ये पब्लिक को समझ में आता है कि लालच का दाना है ये? पब्लिक को समझ में आता है?
ये क्या है, आपको क्या समझ में आता है इसका?
नहीं नहीं, पब्लिक को समझ में आता ही नहीं पहले कि लालच का दाना कहते हैं किसे।
खूब आ रहा है, समझ में आ रहा है।
वो तो इसी में जाके वोट दे के आएगी ना।
पब्लिक तो बेचारी सीधी है, खुश हो जाती है, जो औरतें वो खुश हो जाती हैं।
मगर मगर
अब ये पैसे बढ़ रहे हैं सिलेंडरों पे, इन पे, ये कम होने चाहिए।
<laughs>
हाँ, इधर वो दो हजार रुपए दिए उन्होंने और उधर सिलेंडर पर, गैस सिलेंडर पर
हाँ, ये कम होने।
अब ये तो सिलेंडर क्यों करें, इन्हें तो कम से कम पैसे और
रेट बढ़ा दिए, डीजल पेट्रोल पर रेट बढ़े, खाद पर बढ़े, हर चीजें बढ़ा दिए।
गैस गैस है, डीजल है, पेट्रोल है, सब महंगा है साला।
जैसे वो दे रहा है वैसे ही चार गुना वसूल कर रहा है पब्लिक से।
किसान की जुताई आज मान के चलो तीन सौ ढाई सौ रुपये बीघे है।
घरेलू चीजें तो बंद होनी चाहिए घरेलू।
किसान अपनी क्या करेगा, मतलब खेती करेंगे, खेती में क्या करेगा बताओ तुम।
अच्छा, कुल मिलाकर के कुल मिलाकर के यही है ना कि थोड़े मुद्दे के हिसाब से आप वोट देने वाले हो, ऐसा लग रही है मुझे।
मुद्दे के विकास पर वोट है।
विकास पे करोगे आप? यूपी में विकास हुआ है वैसे?
विकास अब पब्लिक विकास को मेरे हिसाब से पब्लिक जो है विकास को कम धर्म पर ज्यादा
क्या विकास किया है, जो कुछ किया है दिल्ली में किया है विकास, यहाँ क्या विकास किया है।
अच्छा, दिल्ली में तो किसने किया? अरविंद केजरीवाल ने?
यूपी में यूपी में कुछ भी नहीं किया।
नहीं, अरविंद केजरीवाल ने किया, किसने किया है?
अरविंद केजरीवाल ने पढ़ाई का और उसका करा है, बिजली का फायदा पब्लिक का, भाई वो तो अलग से है चीज कि विधानसभा की ये कहेंगे, बाकी तो वो अच्छा ही काम करा तो वो हो गया।
हाँ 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 हाँ,
अब आगे देखो
तो वो दिल्ली में आ तो वो दिल्ली से यहाँ पर यूपी में आ तो रहे हैं,
आ, स्कूल स्कूलों की आ, आ रहे हैं देखो।
स्वागत करेंगे पब्लिक यहाँ की?
अब ये तो पब्लिक को पता है जी,
नहीं, आप भी तो पब्लिक हो।
नहीं हम तो दिल्ली में ही रहते हैं।
नहीं, दिल्ली में रहते हैं आप?
हाँ
<laughs> चलो अच्छा है।
तो कुल मिला के वहां की परिस्थिति आपने बता दी है।
हाँ, यहाँ की पब्लिक बताएगी भाई दिल्ली में क्या हुआ, पहले भी कभी ना हुआ, पहले भी तो आया था ये, पहले भी नहीं हुआ इससे कुछ।
चलो अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए,
अब आगे पब्लिक को पता है भाई क्या करना है उसे।
अच्छा अच्छा, चलो ठीक है भैया। आप लोगों की बात सुन के तो लग रहा है कि स्थिति खराब ही है बी जे पी की है। <laughs> चलिए ठीक है। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे जरूर शेयर कीजिएगा। I N I news India की जर्नलिज्म को सपोर्ट करने के लिए यूट्यूब और patreon मेंबरशिप जरूर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।